हेलो एवरीवन, तो गाइज आपने rasmalai तो बहुत खाई होगी, लेकिन ये rasmalai बनी है Bread से, जो कि परफेक्ट बन के रेडी होगी और इसे बनाना भी आसान है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगी, बिल्कुल मार्केट जैसी, जैसा कि हम मार्केट से रियल वाली जो मिलती है rasmalai वो खाते हैं। तो ये rasmalai बनाना भी आसान है गाइस। इसे घर पे आप Bread से, जो वाइट वाली Bread मिलती है मार्केट में, उससे आप बना सकते हो। तो इसको बनाने के लिए हमने एक पतीला लिया है और उसमें हम डालेंगे दूध। तो हमने ढाई कप दूध ले लिया है, ये मेजरमेंट कप से है, तो आप समझ लीजिए कि हमने ढाई कप दूध लिया है, यानी कि हमने लिया है, अम, 600 ग्राम के करीब में दूध लिया है, तो उससे थोड़ा सा कम ही होगा। तो इसे लेने के बाद हमने अब इसे गैस पे चढ़ा देंगे और इसे थोड़ा सा गर्म करेंगे। हल्का गर्म हो जाएगा तो थोड़ा सा दूध हम कटोरी में निकाल लेंगे और इसे निकाल कर हम इसमें मिक्स करेंगे Milk पाउडर। तो आप कोई भी ब्रांड का Milk पाउडर ले सकते हैं, मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। तो हमने इसमें तीन चम्मच Milk पाउडर लेकर मिक्स किया है। हल्का गर्म होने पे लम्स नहीं बनते हैं और इसे फिर हम वापस उसी दूध में डाल देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने दूध रखा था, एक उबाल आ गया है तो हमने इसे डाला है और अब इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे से। तो इससे ये होगा कि ज़्यादा दूध को जलाना नहीं पड़ेगा और ये गाढ़ा रेडी हो जाएगा जैसा हमको चाहिए। तो इसे मिक्स करने के बाद हमने इसमें डाला है थोड़े से केसर। आप डालोगे तो इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर rasmalai में आता है निकल कर। तो हमने इसमें थोड़ा सा केसर डालने के बाद इसे मिक्स कर लिया है और इसे बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे उबलने देंगे। तो आप देख सकते हो कि हल्का हल्का इसका कलर येलो पे आ रहा है। तो इसी तरह उबलने देंगे हम इसे और थोड़े देर में आप देखोगे कि इसका कलर बिल्कुल मार्केट वाली rasmalai जैसा आ गया है दूध का कलर। तो आप सोचोगे कि कहीं कलर तो नहीं डाला गया है इसमें, तो हमने इसमें बिल्कुल भी फूड कलर नहीं डाला है। जो ये केसर आपको दिख रहे हैं, तो इसको आप चाहो तो या तो पहले ही थोड़ा सा दूध लेकर उसमें अच्छे से रगड़ के आप इसे मिक्स करोगे तो इससे आप देख सकते हो कि हल्का हल्का कलर निकल रहा है येलो। तो यही दूध को बिल्कुल अच्छे से कर देगा। और हमने इसमें दूध में डाल दिया है तो थोड़ा सा फूल गया है जो केसर है। तो इसके बाद हमने मिक्स किया तो आसानी से ये मिक्स होकर अच्छा कलर दे जाएंगे rasmalai को। तो इसी तरह हम इसे मिक्स कर लिए हैं, तो ये बिल्कुल ओरिजिनल कलर केसर वाला निकल के आ गया है। तो इसे मिक्स करने के बाद आप इसका कलर देख ही सकते हो कि ये येलो पे आ गया और धीरे-धीरे उबलेगा तो और ये कलर अच्छा देता चला जाएगा। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से Dryfruts. तो हमने थोड़े से काजू काट के छोटे-छोटे डाल दिए हैं, थोड़े से बादाम डाल दिए हैं और इसे उबलने दिया है। और इसमें थोड़े से हमने इलायची पाउडर भी डाले हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पे ये उबल रहे हैं। इसमें हमने छोटे से कप से आप देख सकते हो चीनी डाला है। आप नॉर्मली चार से पाँच चम्मच चीनी डाल लीजिएगा इतने दूध में। और इसे डालने के बाद आप देख सकते हो थोड़े थोड़े उबलते उबलते तकरीबन 10 से 12 मिनट बीत चुके हैं और ये उबलकर अच्छे से रेडी हो गए हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो बन के रेडी है हमारा rasmalai का रस। तो अब हम बनाएंगे rasmalai. तो उसके लिए हमने Bread लिए हैं, आठ पीस Bread लिए हैं नॉर्मल, जो मार्केट में या दुकान पे मिल जाते हैं आसानी से। तो इसे लेने के बाद अब हम इसे कट करेंगे। तो इसे कट करने के लिए हमने नॉर्मली जो घर में हमारे गिलास होते हैं वो साइज परफेक्ट आते हैं rasmalai के लिए, तो उसे ले लिया है। और एक एक Bread लेकर हम, आप देख सकते हो कि गिलास से हम थोड़ा सा हाथों से प्रेस करके गोल गोल साइज में काट कर निकाल लेंगे। और जो किनारे का पोर्शन बचेगा उससे ब्रेड क्रम्स बनाकर हम किसी और डिश में यूज कर सकते हैं। तो इसी तरह हमने सारे Bread को कट करके निकाल लिए थे, जो कि बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो इसे निकाल लेंगे सबको। तो हमने आठ पीस Bread का बनाया है। तो आप देख सकते हो कि ये बहुत अच्छे से कट के रेडी हो गए हैं और बिल्कुल वाइट हैं, क्योंकि किनारे का हम निकाल चुके हैं। तो ये वाइट जो बीच वाला है हिस्सा, इसी से बनेगा, तो बहुत ही अच्छा कलर और दिखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो इसी तरह हमने इसे कट कर लिया है। अब सारे Bread को एक प्लेट में या आप किसी बर्तन में निकाल लीजिएगा। हमने इसे अच्छे से कट करके निकाल लिया एक प्लेट में। अब जो हमने रखा है rasmalai का जो रस बना के, उसे इस Bread पे नॉर्मली आप डाल दीजिएगा। तो आप डालेंगे तो Bread है तो ये अच्छे से तुरंत ऑब्जॉर्ब कर लेगा सारे रस को। तो आप देख सकते हो कि हमने इसे इसी तरह चारों तरफ फैला के डाल लिया है। आसानी से ये काम हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से देख सकते हैं, थोड़ा सा भी जगह नहीं छोड़ना है। और इसे डालकर जैसे rasmalai में रस एक्स्ट्रा होता है उसी तरह हमने बनाया था, तो ये डाल दिए हैं। और ऊपर से हमने थोड़े से पिस्ते डाल दिए हैं। हमने बाद में पिस्ता डाला है कि देखने में खूबसूरत भी लगे जैसे कि रहता है। और आप देख सकते हो कि हमारी Bread की rasmalai बनके रेडी हो गई है। बहुत ही आसानी से आप इसे दस से बारह मिनट में या समझ लीजिए पंद्रह मिनट में घर पे आसानी से बना के रेडी कर सकते हो। तो आपको दिखाते हैं हम, आप देख सकते हो कि ये कितने सॉफ्ट और देखिए जूस वाले हैं। तकरीबन आप देख सकते हो कि बहुत अच्छा दिखने में भी लग रहा होगा और इसे खाने में तो बहुत ही अच्छा था। बिल्कुल रियल वाली rasmalai वाला फ्लेवर आ रहा था, क्योंकि केसर डाला गया है। तो जो केसर का स्वाद होता है, खुशबू होता है, जो भी है, वो बहुत अच्छे से निकल के आया है। तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। तो आप अगर घर पे कोई गेस्ट आ जाए तो झटपट से ये rasmalai Bread की बना के आप उन्हें दे सकते हो और ये बहुत ही अच्छा लगेगा, खाने में भी स्वाद अच्छा लगेगा और देखने में भी। तो आप आसानी से इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा बनाकर और हमें बताइएगा कि कैसे बने हैं। तो आपको कट करके हम दिखाते हैं, तो देख लीजिए आप कि ये बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं और Bread है तो सॉफ्ट तो बनेगा ही, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी भी बनेंगे। कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि आपने इसे Bread से बनाया है, बिल्कुल रियल वाली मार्केट की rasmalai जैसी लगेगी। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है गाइस तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए और कमेंट करके हमको बताइए कि कैसे बने हैं। तो और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके लिए हम लाएंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हर हर महादेव।